हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन और आप देख रहे हैं हमारा चैनल tailoringguruji. आज के इस वीडियो में देखेंगे हम कुर्ती में जो साइड स्लिट्स बनते हैं उसको कैसे बनाते हैं। इसमें हम बोलते हैं kurti ka chowk. तो ये चौक कैसे बनाया जाता है, आपके तरफ इस चौक को क्या बोलते हैं ये नीचे कमेंट करके बताना मुझे। और ये इस कुर्ती की सिलाई का पार्ट नंबर थ्री है। पहले पार्ट में मैंने बताया था कि गले में पाइपिंग कैसे लगाते हैं और पूरा गला कैसे तैयार करते हैं। दूसरे पार्ट में मैंने बताया कि आप किस तरह से आस्तीन को फिट करते हैं और कैसे प्रॉपर साइड फिटिंग करते हैं। और आज ये तीसरा पार्ट है जिसमें मैं बताऊंगा कि बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आप चौक कैसे बनाएंगे या साइड स्लिट को कैसे तैयार करेंगे। तो ये है देखिए साइड स्लिट का एरिया। इसमें कभी-कभी क्या होता है कि आपका साइड से कभी कम ज़्यादा हो रहा है या ऊपर से ऊपर नीचे यहाँ पे कभी छोटा बड़ा हो जाता है, वहाँ पे जो स्लिट का कॉर्नर एरिया है वहाँ पे फिनिशिंग नहीं आती। तो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में क्लियर बता रहा हूँ। वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस कुर्ती में केवल अभी चौक का काम बाकी है। इसकी कटिंग भी मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताई है, फिटिंग वगैरह जैसे मैंने अभी कहा कि सब कुछ मैंने इसमें ऑलरेडी बता दिया है। आज का टॉपिक पर्टिकुलर चौक के ऊपर है। तो how to start, कैसे शुरू करें। तो यहाँ पर देखिए कुर्ती अभी उल्टा रखा हुआ है, ठीक है। ये एक कॉर्नर लेना है, किसी भी एक कॉर्नर को आप पकड़ो, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आराम से बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। फोल्ड करने का तरीका देखें, ये एक बार हमने फोल्ड किया, हाथ देखो आप, हाथ कैसे रखा हुआ है, इस तरह से आप एक बार फोल्ड करेंगे, then उसी तरीके से आपको फिर से फोल्ड करना है, ये ऐसे, ये हो गया। दो बार फोल्ड करने के बाद चौड़ाई इसकी इतनी ही होनी चाहिए, ध्यान दीजिए इसकी चौड़ाई कितनी है। ये एक परफेक्ट चौड़ाई है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप नहीं कर सकते, लेकिन ये इसकी परफेक्ट चौड़ाई होती है चौक बनाने के लिए। ये यहाँ देखिए, ये इस तरह से हाफ इंच। और मोड़ने के बाद अब हम यहाँ पर सिलाई लगाना चालू करेंगे। तो यहाँ देखिएगा, ये एक बहुत ही छोटी वीडियो है, पूरा देखिएगा ताकि आपको सब कुछ समझ में आए। ये इस तरह से, ये यहाँ तक मोड़े, यहाँ तक सिलाई लगा लिए, फिर ये देखिए, फिर इस तरह से मोड़ना है, फिर सिलाई लगानी। अब देखो ये तो क्लियर है कि आपको सिलाई लगानी है, यहाँ समझ में आ रहा है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि हाथ कैसे रखना है और उसका टेक्निक क्या है उसको थोड़ा सीखिए। ये देखो, ये इस तरह से पीछे से आपको खींचना है सिलाई लगाते वक्त, सामने हाथ कहाँ रखा हुआ है उसको देखिए। और ये जो कॉर्नर आता है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो यहाँ पर देखना, फिर से समझा रहा हूँ, ध्यान दीजिए। ये कॉर्नर है, यहाँ पे हमने हिप का फिटिंग किया हुआ है। तो ये जो है इस तरह से पहले यहाँ पे आओगे तो पूरा इसको अच्छे से फैला लेना, कोई सलवट वगैरह नहीं रहनी चाहिए। अब देखिए ये इस तरह से मोड़ेंगे और मोड़ करके ये सिलाई आपको थोड़ी आगे लानी है, ठीक है, यहाँ तक लानी है। तो चलिए ये सिलाई आगे बढ़ाते हैं। ये ऐसे, और कहाँ तक बढ़ानी है, यहाँ तक। उसके बाद आपको यहाँ से जब उठाओगे, इस चीज़ का थोड़ा ध्यान देना कि जब आप यहाँ पर ये प्लेजर उठा करके कपड़ा घुमाएं तो आपका सुई अंदर ही होना चाहिए, ये बाहर नहीं निकलना चाहिए। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जब आप इस कपड़े को यहाँ से मैंने किस तरह से घुमाया एक बार फिर से बता रहा हूँ, देखिए वापस इसको मैं जैसे था वैसे सेट कर देता हूँ। तो इस तरह से घुमाते हैं और ये वापस से मैं रख देता हूँ प्लेजर को। ये देखिए अब मैंने क्या किया, प्लेजर उठाया ये ऐसे। अब कपड़े को घुमाएं तो सुई आपका कपड़े के अंदर होना चाहिए, ये फिनिशिंग के लिए बहुत ज़रूरी है, इस चीज़ को ध्यान रखना। उसके बाद वापस से प्लेजर को रख देंगे, ये पहले इसको मोड़ना है। ये देखिए ये वाला जो हिस्सा है ये इस तरह से रखने के बाद ये इस तरह से प्लेजर रख दिए। अब इसको मोड़ना है, ठीक है, ये वाला हिस्सा ये ऐसे। अब ये मोड़ लिए, उसके बाद आपको सिलाई आगे बढ़ानी है। ये देखो अब क्या करेंगे, बिल्कुल कॉर्नर पे आने के बाद फिर से ध्यान देना सुई अंदर ही है, प्लेजर उठाएंगे, वापस से कपड़े को घुमा देंगे, ठीक। उसके बाद जो है ये इस तरह से रख करके सिलाई आपको फिर से आगे बढ़ानी है। ये हो गया। इसके बाद आएंगे हम दूसरी साइड पे, कहने का मतलब इसी साइड के दूसरे किनारे पे, क्योंकि दूसरे किनारे पे भी मैं सिलाई लगानी, अगर आप एक ही किनारे पे लगाते हो कोई बात नहीं, जो लोग दोनों किनारे पे सिलाई लगाते हैं वो लोग ध्यान से देखेंगे, क्योंकि एक किनारे पे सिलाई खासकर रेडीमेड पैटर्न्स में लगते हैं, ठीक है, आमतौर पे दोनों किनारों पे सिलाई लगता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दूसरे किनारे पर ये इस तरह से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए पीछे से खींचते रहना है आपको, नहीं खींचोगे तो अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी। और इस कॉर्नर पे आने के बाद यहाँ पे एक बार फिर ध्यान देना, ये जस्ट कॉर्नर पे आए, यहाँ पे सुई रुका, अंदर ही है सुई और घुमा दिया, ये ऐसे केवल एक टाँका चलेगा और वापस फिर से घूम जाएगा, ठीक है, ये ऐसे।
तो ये हो गया फ्रेंड्स। अभी देखिए जैसा मैंने बताया है ठीक इसी तरीके से दूसरे साइड की आपको करनी है फिटिंग, माफ़ कीजिएगा चौक बनाने, सिलाई लगानी, बिल्कुल इसी तरीके से। इधर जो थोड़ा बहुत छोटा बड़ा है इसको हम छांट के बराबर कर देंगे, ठीक है। पहले दूसरे साइड को बनाते हैं, उसके बाद थोड़ा सा नीचे के लिए बताऊंगा। तो दोनों साइड का देखिए बना लिए फ्रेंड्स। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे वाला जो शेप है दामन को मोड़ने से पहले, या नीचे वाला जो शेप है इसको मोड़ने से पहले आपको ये चेक कर लेना है कहीं पर छोटा बड़ा तो नहीं है, ठीक है। बिल्कुल सीधा है ना तो फिर आप इसको मोड़ोगे, ये ऐसे सेम मोड़ना है, मोड़ने का तरीका बिल्कुल सेम है। और उसके बाद ये सिलाई आपको लगानी है। तो चलिए ये सिलाई नीचे वाली करते हैं कंप्लीट, और फिर मैं आप लोगों को इसकी फिनिशिंग थोड़ा सा दिखाता हूँ। थोड़ा सा देखिए साइड स्लिट और चौक में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या होता है, हिप का पास। हिप जो है यहाँ पे देखना, ये जो हिप है ये एरिया, यहाँ पर आपकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आनी चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से आप भी करना। ये एक साइड का है, दूसरे साइड का भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए, कुछ लोगों को यही अच्छे से बनाना नहीं आता, तो आज के वीडियो में मैंने प्रॉपर बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।